हेलो बच्चों।
I wish you all a very very happy new year students. नए वर्ष की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। इस नए साल नई उमंग के साथ एक उड़ान की ओर हम बढ़ने वाले हैं। अब हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो कोशिश, जो शुरुआत हमने की है, उसे हमें सफल करना ही है। सो, क्या आप तैयार हैं? आज हमारी Chemistry की क्लास में हमने जो acids Bases and Salts chapter की शुरुआत करी थी उसको आगे बढ़ाने के लिए। So let's start today's class by understanding what comes next in the chapter Acids, Bases and Salts. याद कीजिए जरा, बताइएगा, Acids Base and Salts chapter में हमने सिर्फ और सिर्फ अभी तक acids के बारे में ही समझा है। तो अब बारी है Bases को जानने की, right? We will understand in today's class what is a base. Base होता क्या है, कहाँ कहाँ पाया जाता है, कैसे बनता है, इनके अलग-अलग टाइप्स क्या हैं, इन सभी सवालों के जवाब आज हम ढूँढने वाले हैं। सो, आज की क्लास में हम base से रूबरू होंगे, उसके बारे में सारी जानकारी लेंगे। फिर हम ये भी जानेंगे कि एक acid और एक base में फर्क कैसे पता करें। How do we understand the substance given is an acid और अ base? क्या तरीका है पता करने का जो सब्सटेंस दिया हुआ है कि वो क्या है? इन सभी सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं। सो, बिना ज्यादा वक्त गवाए जल्दी से अपनी कॉपीज खोल लीजिए बच्चों, जल्दी से हेडिंग लगा लीजिए base. Today we are going to understand what is a base exactly. तो उस base सुनते ही आपके दिमाग में दो चीजें आ जानी चाहिए बच्चों, और वो क्या है? घबराना नहीं है और आपको ये समझना होगा कि बहुत ही सिंपल है। You just have to remember two things. First and foremost it's taste. आपको याद रखना होगा कि base का टेस्ट क्या होता है, जो कि होता है bitter. Bases are the substances that are bitter in taste. इनका टेस्ट बिटर होता है। अगर आप इनको छू के देखो तो आप ये भी महसूस करोगे कि ये बहुत ही स्लिपरी होते हैं, सोपी ऑन टचिंग होते हैं। मतलब सोप आपके हाथ से कैसे फिसल जाता है, हाँ जी समझ गए हो ना ये बात। उसी प्रकार से कोई भी base अगर आप छुओगे तो बहुत ही सोपी और स्लिपरी नजर आएगा आपको on touching. Is it clear? Bases के बारे में दोनों points, they are bitter in taste, they are soapy on touching. Is it clear? अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं और अब हम ये बात करेंगे कि अगर किसी सब्सटेंस में base हो तो उस सब्सटेंस को क्या कहेंगे? जिस भी सब्सटेंस में base होगा उस सब्सटेंस को कहेंगे हम बेसिक सब्सटेंस। क्या कहेंगे बच्चों? Basic substance. Is it clear? Great. Then कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं जहां पर Bases हम ढूंढ सकते हैं। बताइए रोजमर्रा की जिंदगी में कहां कहां आप Bases देखते हैं, बताइए जरा। सोप, डिटर्जेंट्स, शैम्पूज, बहुत सारी अलग-अलग जगह है जहां पर आप अपनी डे टू डे लाइफ के जो प्रोडक्ट्स यूज करते हैं उसमें Bases पाए जाते हैं। क्लियर? सो कुछ एग्जाम्पल्स आपने मैंने बताया आपको, washing powder, soaps, detergents, in detail हम केमिकल नेम्स के साथ भी हम सीखेंगे इनके बारे में हमारे lecture में। Okay students, so now you have to understand that base exactly is nothing but a substance which is bitter in taste and which is and which is soapy on touching. So base के बारे में आपको अगर याद रखना है, बहुत आसानी से आप याद रख सकते हो। कुछ प्रोडक्ट्स को याद रखिए जो आप डे टू डे यूज करते ही हैं। शैम्पू आप यूज करते हो, साबुन, सोप आप यूज करते हो, ग्लास क्लीनर्स आप यूज करते हो, इन सभी में Bases पाए जाते हैं बच्चों। तो जब हम कोई चीज एग्जाम्पल्स के साथ हमारी लाइफ में रिलेट कर देते हैं तो चीजें आसान हो जाती हैं। So bases are used in many products which we use in our daily life such as soaps, detergents, shampoos, glass cleaners, etc. Okay students, तो अब हम base के बारे में ज्यादा जानकारी पाने के लिए अर्हीनियस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। अर्हीनियस ने क्या बताया है base के बारे में। सो अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स, जैसे हमने acid के बारे में जब बात की थी तब भी अर्हीनियस कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया था। Similarly now when we are discussing about base, we have to understand Arrhenius concept of base. Is it clear? So Arrhenius concept के बारे में बात करते हैं अब हम, जो कि 1884 में अर्हीनियस जी ने बताया था, और ये बताया था कि base के बारे में कि दे रिलीज हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्सिल आयन। आपको वहां पर याद है acid में कौन सा आयन था बच्चों? बताइए, याद करने की कोशिश कीजिए, tell me quickly, comment section में जरूर बताइएगा कि acid में जो आयन रिलीज होता है वो कौन सा है ऑन आयोनाइजेशन, कौन सा आयन है वो। Base की अब हम बात करते हैं, और base में जो रिलीज होगा वो होगा हाइड्रोक्साइड आयन, जिसे हम कहते हैं OH minus ion, hydroxide ion. इसका एक और नाम है hydroxyl ion. Is it clear? This is the ion which is released when it is in the aqueous solution. ये बात ध्यान रखिएगा आप। The substances which give hydroxide or hydroxyl ion in their aqueous solution are called as bases. बच्चों, Bases के बारे में जो आयन रिलीज होता है ये हाइड्रोक्सिल आयन आपको पता होना चाहिए। OH माइनस आयन को हाइड्रोक्साइड आयन्स भी कहते हैं, हाइड्रोक्सिल आयन्स भी कहते हैं। जनरली हम ये हाइड्रोक्साइड ज्यादा यूज करते हैं। Okay students, sodium hydroxide, calcium hydroxide, इसी तरीके से तो नाम लिए जाते हैं Bases के, right? So is it clear now? Bases में जो आयन रिलीज होगा अपने एक्वियस सॉल्यूशन में वो है OH माइनस आयन, यानी कि hydroxide ion. Is it clear students? Arrhenius के इस बात को आपको याद रखना होगा। अब जबकि हमें समझ आ ही गया है कि bases are soapy on touching, bases are bitter in taste, bases release OH ions, OH minus ions in their aqueous solution. Now let's see some examples. So students, ये बात याद रखनी ही है, उसका टच और उसका taste. These two points have to be remembered on the base. बच्चों जैसे आपको अपना नाम और अपना निक नेम याद होता है, सिंपल है क्योंकि हम ये रोज यूज करते हैं। Base के बारे में भी ये दो बातें तो याद होनी ही चाहिए, वरना आप base के बारे में कुछ और लिख ही नहीं पाओगे। Is it clear students? Bases are soapy on touching, bitter in taste. And now let's see some examples. जैसे मैंने आपको बताया था, sodium hydroxide NaOH is one of the very common example of base. Calcium oxide, calcium hydroxide, aluminium hydroxide, सब में अगर आप नोट करो तो OH है, OH minus ion, CaO calcium oxide भी एक base है। सो बच्चों आपको याद रखना है ऑक्साइड्स, हाइड्रोक्साइड्स, कार्बोनेट्स, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, ये ज्यादातर सभी Bases होंगे बच्चों। Is it clear? We will understand about them in detail with some more examples. For now you have to understand कि oxide, hydroxide, carbonate, hydrogen carbonates, ये सभी Bases हो सकते हैं। Is it clear? So now let's move forward and understand what is an alkali. Alkali क्या होता है जानना जरूरी है। ओके, सो अल्कली को याद रखने के लिए बहुत बच्चे एक कॉमन वर्ड अनारकली यूज करते हैं ताकि वो भूले ना। ओके, सो अल्कली में एग्जैक्टली होता क्या है? Bases which completely dissolve in water. Bases which completely dissolve in water are called alkalis. अगर हम एक base को लें और उसको पानी में मिलाएं तो आपको ये पता होना चाहिए कुछ Bases कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाएंगे और कुछ Bases कंप्लीटली डिसॉल्व नहीं होंगे। Most of the bases does not dissolve in water, but some of them do dissolve in water. So जो Bases पानी में डिसॉल्व हो जाएंगे उन्हें हम कहेंगे Alkalies. क्या कहेंगे बच्चों? Alkalies. ये बात आपको याद रखनी है। Alkalies वो Bases होते हैं जो पानी में डिसॉल्व हो जाए, उनका स्पेशल नेम रखा रखा है उन Bases का जो पानी में डिसॉल्व हो जाए, जो नाम है Alkalies. सो स्टूडेंट्स एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट है जो आपको पता होना चाहिए कि Bases और Alkalies के बारे में है ये कि ऑल द Bases, Bases क्या होते हैं जो बिटर इन टेस्ट है, हाँ जी, और क्या जानते हो Bases के बारे में? They are soapy on touching, they can be oxides, hydroxides, carbonates, hydrogen carbonates, right? So now these bases when dissolved in water, most of them do not dissolve in water, but some of them really do dissolve in water. और जो डिसॉल्व हो जाएंगे उन्हें हम कहेंगे Alkalies. ये बात क्लियर है ना? तो चलिए फिर नोट को समझने की कोशिश करते हैं। All alkalis are bases, but all bases are not alkalis. ये पॉइंट आपको समझना होगा कि जो Alkalies है वो सभी Bases हैं। ऑब्वियसली अल्कली तभी बनेगा ना जब वो पानी में base को डिसॉल्व करेंगे। So all alkalis are bases, but All the bases are not alkalis, क्योंकि हर base पानी में डिसॉल्व नहीं होता। वो जो बात हमने समझी वही हमने यहाँ पर वर्ड्स में लिखी है कि all the alkalis are bases but all the bases are not alkalis. I hope ये बात आप क्लियरली समझ ही गए होंगे, right students? So now let us see some examples. Ferric hydroxide, ferric hydroxide, cupric hydroxide are bases. OH minus ion दिख गया है आपको, हाइड्रोक्साइड आयन है, तो ऑब्वियसली ये base तो है ही, पर ये पानी में डिसॉल्व नहीं होते बच्चों, तो इसीलिए ये अल्कली नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ Bases हैं। अल्कली वो Bases होते हैं जो पानी में डिसॉल्व हो जाते हैं। क्या ये बात क्लियर है? Have you understood कि how bases and alkalis are related to each other? You have to remember this point, it is very important students. True और फॉल्स में ये सवाल बोर्ड एग्जामिनेशन में आ सकता है। ओके, सो ये बात गौर से समझ लीजिएगा। All the alkalis are bases but all bases are not alkalis. कुछ एग्जाम्पल्स भी हम याद रखेंगे, जैसे कि फेरिक हाइड्रोक्साइड और cupric hydroxide. Is it clear? कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ये बात याद रहेगी आपको। कुछ एग्जाम्पल्स मुझे बता दीजिएगा Bases के। Sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, calcium oxide. आप oxide, hydroxide, carbonates, hydrogen carbonates कोई भी ले सकते हो, वो Bases ही होंगे। पर ये बात भी ध्यान रखनी होगी, Alkalies और Bases का फर्क हमें नहीं भूलना है। अल्कली वो होता है जिसमें base पानी में डिसॉल्व हो जाए। Is it clear now? Now you have understood about bases, एक ब्रीफ आइडिया मिल चुका है हमको, Bases का टेस्ट का पता चल गया है हमें, Bases टची पे कैसे होते वो पता चल गया है, एग्जाम्पल्स हमने देखे हैं, अलग-अलग ऐसी चीजें हमने देखी हैं जहां पर Bases पाए जाते हैं, right? So now let's do our next part. We are going to classify the bases now. हम क्लासिफिकेशन करेंगे Bases का। Are you ready for it? Classification करना शुरू करते हैं। तो पहले हम क्लासिफाई करेंगे depending on the basis of their strength. Strength के बेसिस पे ये होने वाला है। सो, अगर हम स्ट्रेंथ के बेसिस पे Bases को हम डिवाइड करने लगे, क्लासिफाई करने लगे, तो दो, there are two types of bases depending on the strength and they are strong base and weak base. Strong base and weak base. बच्चों, ये जो स्ट्रॉन्ग base और वीक base हम कह रहे हैं, कैसे पता चलेगा कि एक base स्ट्रॉन्ग है या वीक है? हाँ जी बच्चों, इस सवाल का जवाब अपने को अब ढूंढना है। How do we understand whether a base is strong or weak? So without much confusion, let's understand one by one strong base क्या होगा और वीक base क्या होगा। चलिए स्ट्रॉन्ग base को समझते हैं। जो बच्चों स्ट्रॉन्ग base होंगे, उन्हें हम Alkalies भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं बच्चों? Alkalies भी कह सकते हैं। तो द स्ट्रॉन्ग Alkalies और Bases, ये दोनों नाम में से आप किसी से भी इसको बुला सकते हैं, ठीक है। Which undergo almost complete ionization. Complete ionization. मैंने कुछ बच्चों के कमेंट्स पढ़े थे जहां पर मुझे पता चला कि कुछ बच्चों को अभी भी आयोनाइजेशन में कंफ्यूजन है। आयोनाइजेशन होता क्या है, जिनको भी कंफ्यूजन है दोबारा बता देती हूँ और आप आसानी से फिर इसको याद रख पाएंगे। Ionization is nothing but breaking of ions, breaking of ions, ions का ब्रेक हो जाना। अब आप पूछोगे मैम आयन क्या होता है, I have already told you, but फिर भी बता देती हूँ। Ion is a charged particle. क्या होता है बच्चों ion? Ion is a charged particle. So आप ये जानते हो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं, नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं, राइट? सो ये बात आपको समझनी होगी। जब हम उन्हें आयोनाइजेशन कर रहे हैं, इसका मतलब है उन्हें ब्रेक कर रहे हैं, कंप्लीटली ब्रेक हो जाना, स्प्लिट अप हो जाना, आयोनाइज हो जाना, अलग अलग आयॉन्स में ब्रेकअप हो जाना, इसी को कहते हैं आयोनाइजेशन। सो, जब कंप्लीट आयोनाइजेशन हो जाता है एक एक्वियस सॉल्यूशन में, तब उसे हम कहेंगे स्ट्रॉन्ग अल्कली या फिर स्ट्रॉन्ग base. कंप्लीटली आयोनाइजेशन हो जाना चाहिए। वेर एज फिर वीक बताओ क्या होगा? हाँ जी बच्चों, वीक base वो होगा जो पार्शियली आयोनाइज होगा। सही कहा आपने, जो पार्शियली आयोनाइज होगा मतलब कंप्लीटली ब्रेक जो नहीं होगा वो होंगे वीक Bases. सो, आपको मैं कुछ स्ट्रॉन्ग Bases के भी एग्जाम्पल बताती हूँ, कुछ वीक Bases के भी एग्जाम्पल्स बताती हूँ। LiOH एक वीक base है, ओके, LiOH एक वीक base का एग्जाम्पल है। अब आप बोलोगे मैम इतने सारे मेटल्स हैं, ओके, अगर मेटल हाइड्रोक्साइड बने, मेटल कार्बोनेट बने, मेटल कोई भी चीज जब एक base बनती है तो कैसे पता चले कि वो एक स्ट्रॉन्ग base है या वीक base है? डू यू गाइस रिमेंबर, मैंने आपको क्रिसमस में पीरियोडिक टेबल जब बताया था तो फर्स्ट और ग्रुप के सेकंड ग्रुप के एलिमेंट्स बताए थे, याद करने का तरीका बताया था। So once again I would like to tell you कि कैसे फर्स्ट ग्रुप में हलीना की रब से फरियाद, कौन सी लाइन थी हमारी फर्स्ट ग्रुप की? हलीना की रब से फरियाद। सो, ये जो ग्रुप में मेटल्स हैं, when you go down the line, जैसे जैसे आप डाउन द ग्रुप चले जाते रहते हो, धीरे धीरे क्या होगा, बेसिसिटी, स्ट्रॉन्ग बेसिसिटी इंक्रीजेस। ये स्ट्रांगली बेसिक होते चले जाएंगे नीचे वाले सारे। आप लोगों को जैसे ही मैंने स्ट्रॉन्ग base बताया, स्ट्रॉन्ग base के एग्जाम्पल्स आपको याद होंगे, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये बहुत ही स्ट्रांग हम कहते हैं, बट एक्चुअली अगर देखा जाए तो इनसे स्ट्रांग भी है, और जो स्ट्रांग है वो है बच्चों caesium hydroxide, rubidium hydroxide. But क्योंकि हम इन्हें कम यूज करते हैं, रिएक्टिव अगर हम बात करें, यूसेज की हम बात करें, तो हम सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इन्हें ज़्यादा हम यूज करते हैं। Is it clear students? When you go down the group, first group में जो धीरे धीरे जैसे जैसे नीचे जाते जाओगे वो बेसिक स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग Bases ज़्यादा मिलेंगे आपको। सबसे नीचे जो ग्रुप में होंगे वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे। Is it clear? हम यहाँ पे Bases की बात कर रहे हैं। When we go down the group, first group की मैं बात कर रही हूँ अब। फर्स्ट ग्रुप में जैसे जैसे आप नीचे चलते चले जाओगे Bases ज्यादा स्ट्रांग होते चले जाएंगे। Is it clear? Have you understood? Weak base का एग्जाम्पल होगा एल आई ओ एच, जो शुरुआत के हैं, ऊपर के हैं। जैसे अब हम सेकेंड ग्रुप की बात करते हैं अगर, तो सेकेंड ग्रुप में लाइन क्या थी? बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। सो जो बेरियम है, बेरिलियम है, मैग्नीशियम है, ये भी हाइड्रोक्साइड बन के एक अच्छा खासा base फॉर्म करते हैं। Barium hydroxide, beryllium hydroxide, magnesium hydroxide. आपको ये याद रखना है कि जब ये Bases फॉर्म होते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन जब निकलता है तब हम उसे base कहेंगे। और जैसे ही हमें पता चल जाता है कि एक हाइड्रोक्साइड आयन इसके एक्वियस सॉल्यूशन में है, वो base है, तो हमें ये भी याद रखना होगा कि यहाँ पर भी down the group bases will be more stronger. जैसे जैसे नीचे चलते चले जाएंगे ज्यादा base स्ट्रांग होते चले जाएंगे। Is it clear? सो शुरुआत का यहाँ पर B O H taken twice, ये भी एक वीक base का ही एग्जाम्पल है। सो अगर नीचे स्ट्रांग है तो ऊपर तो वीक होंगे, है ना? Is it clear students? क्या आप ये बात जानते हो और याद रखोगे? फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप में alkali metals, alkaline earth metals दोनों में ही डाउन द ग्रुप तब strong bases will be in the bottom. Clear है ये बात? स्ट्रॉन्ग base वीक base समझ गए हो? आयोनाइजेशन पर डिपेंड करता है बच्चों पूरी तरीके से। स्ट्रॉन्ग base में कंप्लीटली आयोनाइजेशन हो जाएगा, whereas in weak base partial ionization होगा। Is this clear to all of you? बच्चों बहुत ज़रूरी बात है ये, एक base स्ट्रॉन्ग है या वीक है अगर आपको पता नहीं है तो बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर आप क्लियरली नहीं दे पाओगे, right? So I hope this concept is clear to you. And अगर अलग-अलग आप देखो, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सा स्ट्रॉन्ग base है कौन सा वीक base है, आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है। हमारे फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनको याद रख लीजिए जल्दी से। लाइंस मैंने बता दी थी आपको, हलीना की रब से फरियाद, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। सो इन एलिमेंट्स में जो डाउन द ग्रुप है वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग Bases होंगे। Is it clear? Great then. Strong base और वीक base के बारे में प्रॉपरली आप समझ चुके हो। So now let's understand more about base. हमने एक क्लासिफिकेशन कर लिया है, अब बारी है अगले क्लासिफिकेशन की। क्या है ये बता देती हूँ जल्दी से। Now in this we are going to divide on the basis of their acidity.
ओके, आपको अब एसिडिटी सुनते याद आया कुछ? हमने जब acids की बात करी थी तब बेसिसिटी की बात की थी। बेसिसिटी में जितने H प्लस आयॉन्स थे उतनी सारी बेसिसिटी थी। यहाँ पर जितने OH माइनस आयॉन्स होंगे, हाँ जी बच्चों, जितने OH माइनस आयॉन्स होंगे उतनी उसकी एसिडिटी होगी। Is it clear? सो अब बताइए, तीन टाइप होंगे, जैसे acids में थे वैसे ही Bases में, mono acidic bases, di acidic bases and tri acidic bases. Mono मतलब एक, डाई मतलब टू एंड ट्राई मतलब थ्री। Is it clear now? अब आपको ये समझना है कि मोनो एसिडिक मतलब OH माइनस आयॉन्स एक होने वाला है, हाइड्रोक्साइड आयन। डाई एसिडिक मतलब दो OH माइनस आयॉन्स होंगे और ट्राई एसिडिक मतलब तीन OH minus ions. Is it clear to all of you? Right? चलिए फिर हम कुछ और एग्जाम्पल्स के साथ इन्हें समझ जाते हैं। मोनो एसिडिक बेसिस के लिए आपको क्या करना होगा, एक ऐसा base जिसमें जो हाइड्रोक्साइड आयन होगा, यानी कि जो OH माइनस आयन होगा वो एक ही होगा, उसी को हम कहेंगे मोनो एसिडिक base. तो बताइए कौन से फर्स्ट ग्रुप के जो भी एलिमेंट्स होंगे वो जब Bases बनाएंगे, हाइड्रोक्साइड आयन रिलीज करेंगे, तो वो एक उनकी एसिडिटी होगी, सो वो मोनो एसिडिक base कहलाएंगे। L I O H, N A O H, K O H. Okay, so ऐसे जो शुरुआत के जो फर्स्ट ग्रुप के जो भी एलिमेंट्स होंगे जब वो Bases बनेंगे तो वो सारे ही मोनो एसिडिक Bases कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि उनकी जो वो एक ही OH माइनस आयन है यहाँ पर, इसीलिए। Is it clear students? I hope there is no confusion at all. Mono acidic base is clear. There is only one thing to remember in it, OH minus ion एक ही होगा। क्लियर है ये बात? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, डाई एसिडिक की तरफ बढ़ते हैं। डाई एसिडिक base में क्या होगा जल्दी से मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर OH माइनस आयन जैसे कि मैंने आपको कहा दो होंगे। सो एग्जाम्पल्स देख लीजिए, BaOH taken twice, barium hydroxide, beryllium hydroxide, magnesium hydroxide, calcium hydroxide. Okay, so ये सारे ही हमारे सेकेंड ग्रुप के एलिमेंट्स हैं। सो, इसीलिए इनकी वैलेंसी टू होने की वजह से यहाँ पर जब ये क्रॉस मल्टीप्लाई होकर हाइड्रोक्साइड आयन के साथ, देखते मैं बता देती हूँ आपको, B A plus two O H minus one, ऐसे बन गया हमारा बेरियम हाइड्रोक्साइड। तो अब हमने देखा कि ओ एच कितने हैं, दो हैं, हाइड्रोक्साइड आयन्स कितने हैं, दो है, तो इसीलिए यहाँ पर इनकी एसिडिटी हो गई टू और ये बन गए हमारे di acidic base. Is it clear students? चलो let's move forward now. Tri acidic के base की बात कर लेते हैं जल्दी से। सो ट्राई एसिडिक में मैंने जैसे आपको बताया तीन आयन्स होंगे, किसके होंगे? O H minus ions, hydroxide ions तीन होने वाले। एग्जाम्पल ले लीजिए, aluminium hydroxide, Is it clear students? आपको जैसे जैसे आपको ग्रुप्स याद हो जाएंगे चीजें आसान हो जाएंगी। Is it clear? अगर आप बोरॉन भी ले सकते हैं, बोरॉन भी हाइड्रोक्साइड फॉर्म कर सकता है। Okay, so now you have understood what is exactly monoacidic base, diacidic base and triacidic base. बहुत सिंपल है, लॉजिक याद रखना है आपको उसके पीछे का, बस कितने हाइड्रोक्साइड आयन्स होंगे, इस एक लॉजिक से आप आसानी से चीजें समझ जाओगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे classification of bases on the basis of concentration. Concentration सुनते ही कुछ याद आया आपको? कॉन्सेंट्रेशन मतलब कोई चीज कितनी ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड अमाउंट में पाई जा सकती है। सो, ये दो चीजों में डिवाइडेड है, a concentrated base and a dilute base. जैसे acid में कॉन्सेंट्रेटेड और डाइल्यूट होता है, similarly we have here also concentrated base and a dilute base. So बताइए क्या आपको याद है Concentrated Base में क्या था और डाइल्यूट Base में क्या था? जिसमें अमाउंट ऑफ वाटर, यहां पर जो आपको मेन पॉइंट, जो लॉजिक जो याद रखना है वो ये है कि Concentrated Base में अमाउंट ऑफ वाटर कम होगा और डाइल्यूट Base में अमाउंट ऑफ वाटर ज्यादा होगा। I hope this is clear to all of you. Concentrated में कम और डाइल्यूट में ज्यादा अमाउंट ऑफ वाटर होगा। यही बात देखो यहाँ समझा भी रखी है कि the bases which contains very small amount of water is called as a concentrated base, and the bases which contain large amount of water will be called as a dilute base. Is it clear? कोई भी base में बच्चों, जैसे हम पानी ज्यादा मिला देंगे, अगर वो डाइल्यूट कर देंगे, डाइल्यूट Base हो जाएगा। सिंपल, कोई भी चीज कॉन्सेंट्रेटेड चीज को डाइल्यूट कैसे बनाएं? By adding water into it. I hope this is clear to all of you. बहुत आसान है ये, इसमें ज्यादा कंफ्यूजन भी नहीं है। सिर्फ इतना ही है कि कॉन्सेंट्रेटेड और डाइल्यूट में जो बात याद रखनी है वो है रिगार्डिंग वाटर, राइट स्टूडेंट्स? चलो नाउ अब आप मुझे बताइए कि हमने acid के बारे में कुछ चीजें जानी हैं, base के बारे में कुछ चीजें जानी हैं। So let's note them down. एक छोटा सा क्विक रिवीजन हो जाएगा, जो जो बातें आपको acid के बारे में याद है और जो जो बातें आपको base के बारे में याद है। करें जल्दी से। चलिए फिर अब हम बात करेंगे acid और base के डिफरेंसेस के बारे में। Acid base, ओके। सो सुनते ही acid, सबसे पहले टेस्ट की बात करनी है आपको। तो acids are sour in taste and bases are bitter in taste. ये दोनों चीजें क्लियर हैं ही। आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे Bases के बारे में। जैसे हम टेस्ट की बात करते हैं हम बोलेंगे soapy on touching, soapy on touching.
एक बात बताइए बच्चों, हम Bases को टच करके देख रहे हैं और बोल रहे हैं कि वो सोपी है। अगर हम acid को टच कर लेंगे तो क्या होगा? ऑब्वियसली बहुत हार्मफुल होते हैं, डेंजरस होते हैं acids. तभी तो हम कहते हैं कि acids are corrosive in nature, acids are corrosive in nature. ये बातें आपको याद रखनी होंगी। एक सबसे इंपॉर्टेंट Arrhenius कॉन्सेप्ट से क्या जाना हमने? हाइड्रोक्सोनियम आयॉन्स, H प्लस आयॉन यहाँ पर, और यहाँ पर OH माइनस आयॉन। जब हम देखेंगे ऑन आयोनाइजेशन, जब ये रिलीज होगा एक्वियस सॉल्यूशन में, तब Arrhenius कॉन्सेप्ट के हिसाब से मैं यहाँ लिख देती हूँ आपको, Arrhenius के बारे में पता होनी चाहिए। Arrhenius की स्पेलिंग भी नोट कर लीजिएगा, किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना रहे, राइट। एंड Arrhenius कॉन्सेप्ट 1884 में आया था, राइट स्टूडेंट्स, 1884। और उन्होंने बताया कि acid में H प्लस आयन रिलीज होते हैं और base में OH माइनस आयन, कब? In their aqueous solution. Do you guys remember what is an aqueous solution? मतलब जिसमें पानी मिला हो वही होगा हमारा एक्वियस सॉल्यूशन। आयोनाइजेशन क्या होता है पता चल गया है आपको, ब्रेकिंग होगी चीजों की, राइट। फिर हमने क्लासिफाई किया acids और Bases को, strong acid strong base, weak acid weak base, ये हमने जाना है ना, right? Depending on their acidity and basicity, we have understood this. We also understood what is in a concentrated acid and what is a dilute acid. Concentrated और dilute के बारे में हमने सीखा, राइट? हमने और क्लासिफिकेशन किया depending on the number of ions present. जैसे कि अगर एक OH माइनस आयन है तो मोनो बेसिक, मोनो एसिडिक कब होता है, मोनो बेसिक कब होता है, ये हमने समझा। वैसे ही मोनो, डाई एंड ट्राई, इन तीनों का जिक्र हमने किया, राइट और रॉन्ग? मोनो, डाई और ट्राई, दोनों ही केसेस में, एसिडिक में और बेसिक में हमने इसके बारे में जानकारी ली, राइट और रॉन्ग? आई होप ये बात आपको याद रहेगी, right students? And you also should understand that things will become more easier by knowing their examples. हाँ जी बच्चों, बताइए, acids के बारे में जब हमने बात की थी तो डिपेंडिंग ऑन देयर सोर्स भी उनका क्लासिफिकेशन किया था। मिनरल से पाए जाने वाले mineral acids, plants and animal से पाए जाने वाले ऑर्गेनिक acids. कुछ एग्जांपल्स बता दीजिए मुझे जल्दी से। Mineral acids, organic acids, mineral acids HCl, H2SO4, HNO3, H2CO3, कितने अलग-अलग एग्जांपल्स हैं मिनरल acids के। ऑर्गेनिक acids जो हमारे खाने पीने की चीजों में पाई जाती हैं, citric acid, lactic acid, oxalic acid, tannic acid, tartaric acid, many of them, right students? फिर अब हम Bases के बारे में बात करते हैं। Bases हमने कहा कि बहुत अलग-अलग जगहों पर यूज होते हैं, जैसे कि डिटर्जेंट्स में, सोप्स में, शैम्पूज में। कुछ एग्जाम्पल्स बताइएगा। Sodium hydroxide, potassium hydroxide, beryllium hydroxide, calcium oxide, Sodium hydrogen carbonate, right? So all these examples are examples of bases. So बच्चों, क्या अब आपको एक डिटेल आइडिया पता चल गया है acid और base के बारे में? Is it clear now? So अब आपको एक सवाल पूछना होगा मुझसे। आप ये सोचिए बेटा, बताइए मुझे, कोशिश कीजिएगा कि पता कैसे चले कि एक सब्सटेंस acid है या base? पता कैसे चले, कैसे टेस्ट करें हम, पता कैसे चलेगा? आपको ये ढूंढेंगे कैसे कि वो एक acid है या base? इतने सारे सब्सटेंसेस में हम उन्हें यूज कर रहे हैं, खाने पीने की चीज़ों में यूज कर रहे हैं, रोज़मर्रा के घर में जो प्रोडक्ट्स यूज होते हैं उनमें यूज कर रहे हैं, बट एग्जैक्टली अगर पता करने की कोशिश की जाए, where exactly, how do we understand whether it is an acid और अ base? आपको टेस्ट करना होगा कि एक चीज acid है या base है। फिजिकली टेस्ट करेंगे क्या हम? फिजिकली टेस्ट करेंगे, देखते हैं। पहला तरीका है टेस्ट चेक करने का। ओके, जैसे हमने बोला acids are sour in taste, bases are bitter in taste. जैसे ही टेस्ट की बात आई, आपका अगला सवाल होना चाहिए, मैम हर चीज खा के थोड़ी देखेंगे, अगर हार्मफुल हुआ, हमें कुछ हो गया तो चेक करने के चक्कर में, तो फिर क्या करें? पहले जैसे कि मैंने कहा टेस्ट एक ऑप्शन हो सकता है, but it can be very harmful, so कुछ और ढूंढना पड़ेगा तरीका। देखिए, अगर हम Physical test की बात करें तो सबसे पहले टेस्ट की, an acid taste sour whereas a bitter base taste bitter, the method of taste is not advised, बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं होगा ये। तो फिर हम क्या करेंगे, हम एक काम करते हैं, जैसे गाड़ियों में इंडिकेटर होता है, राइट जा रही है लेफ्ट जा रही है बता देता है वो इंडिकेटर। सिमिलरली हम यहाँ पर भी indicators यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे बच्चों? Indicators हम यहाँ पर यूज करेंगे। ये इंडिकेटर हमें बताएगा कि वो acid है या base है। कोई भी सब्सटेंस acid है या base है वो इंडिकेटर बता देगा, क्योंकि फिजिकली टेस्ट करना तो एडवाइजेबल नहीं है because it gets very harmful. अब आप बोलोगे मैम इंडिकेटर क्या है, कैसे इंडिकेटर होते हैं, कैसे पता चले कि ये मेरे काम आएगा, ये मुझे बताएगा। सो, बहुत सारे अलग-अलग तरीकों से, अलग-अलग नुस्खों से भी कहा जा सकता है कि हमने बहुत सारे ऐसे indicators ढूंढे जिनकी वजह से हम टेस्ट करके या नहीं बल्कि और अलग-अलग तरीकों से चेक करके भी बता सकते हैं कि वो एक acid है या base है। So first of all, what is an indicator then? An indicator will tell you whether the given substance is an acid or a base. एक सब्सटेंस acid है या base है, ये इंडिकेटर बताएगा। पर क्या सिग्नल होगा, कैसे बताएगा? It will tell you by change in its color. Very important students. ये बताएगा कैसे? अपना कलर बदल के। See, an indicator is a dye that changes color when it is put into acid or a base. एक कलर डाई होगी, जैसे acid डलेगा उसका कलर बदल जाएगा, base बदल जाएगा तो कुछ और कलर आ जाएगा। तो कलर इंडिकेट कर देगा आपको कि जो सब्सटेंस है वो acid है या base है। क्लियर है? So you have understood what is an indicator. It is a substance Okay, an indicator is a dye, a substance that changes color when it is put into an acid or a base. Clear है ये बात आपको? हमने एक ऐसा सब्सटेंस चुना है जिसमें कलर चेंज हो जाएगा, acid डालने पर दूसरा, base डालने पर दूसरा, तो आसानी से पता चल जाएगा कि जो दे रखा है सब्सटेंस वो acid है या base. अब आपका अगला सवाल, मैम कितने indicators हैं ऐसे? So the most commonly used indicators are three, and what are they? They are litmus, methyl orange and phenolphthalein. ये टर्म्स बहुत ध्यान से अपने दिमाग में फीड करने होंगे बच्चों आपको। कौन से हैं वो तीन terms? Litmus, methyl orange and phenolphthalein. ज्यादातर इन तीन indicators को हम यूज करते हैं पता करने के लिए कि जो सब्सटेंस दे रखा है वो acid है या base है। Is it clear? Litmus, methyl orange and phenolphthalein. Once again students, I am telling you, बहुत जरूरी है ये। Acid और base की दुनिया में इंडिकेटर के बिना काम ही नहीं चलेगा। पता कैसे चले कि वो जो सब्सटेंस दे रखा है वो acid है या base है? सो क्लियर है इंडिकेटर क्या होता है, समझ गए हो? मोस्ट कॉमनली यूज्ड इंडिकेटर समझ गए हो। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ indicators की। अलग अलग तरीके के indicators होते हैं बच्चों। Types of indicators, what are they? Generally होते हैं नेचुरल, सिंथेटिक। एक और काइंड है जो डिफरेंट सा है जिसके बारे में पता होना चाहिए आपको, जो है ऑलफैक्टरी indicators. तो ये नाम, ये टर्म समझ लीजिएगा, नेचुरल, नेचुरल, सिंथेटिक और ऑलफैक्टरी। Is it clear? ये है हमारे तीन टाइप के indicators जो हमें ये बता सकते हैं कि भाई बात क्या है। ऑलफैक्टरी indicators की एक खास बात है, आगे आने वाले दो मिनट में मैं आपको ये भी बता दूंगी। जनरली अब आपको इनके नाम याद रखने होंगे टाइप्स ऑफ indicators के। अब आपका सवाल होना चाहिए, मैम आपने बोला कि तीन कॉमन indicators हैं, लिटमस, फिनोफ्थलीन, मिथाइल ऑरेंज, तो बताइए जरा नेचुरल indicators इनमें से कौन सा है, आर्टिफिशियल सिंथेटिक इंडिकेटर कौन सा है, ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। ओके स्टूडेंट्स, आपको जब कोई चीज समझो उसको आपको लॉजिक लगा के उसको और चीजों पे भी अप्लाई करना आना चाहिए। Understanding the theory is important, but applying it whenever required is very very important. फायदा ही क्या होगा थियरी के जानने का अगर आपको उसको सही वक्त पर यूज ही ना कर पाओ practically. Right students, it is very important as soon as you understand things, try to use them and apply them whenever required. So अब हम बात करेंगे सबसे पहले नेचुरल indicators की। नेचुरल नाम में ही लिखा है नेचर, जो नेचर से बनाई जाए, नेचर में पाई जाए, ऐसे indicators को हम कहेंगे बहुत simply natural indicators which can be easily found in nature. So कुछ एग्जाम्पल्स बताती हूँ मैं आपको ऐसे indicators के जो हमें नेचर में पाए जाते हैं। सबसे पहले नाम देखिए बच्चों indicators के, लिटमस, मैंने बताया था ना लिटमस सोल्यूशन।
लिटमस बच्चों दो चीजों में पाया जाता है, सॉल्यूशन में भी और पेपर फॉर्म में भी, दो फॉर्म्स में पाया जाता है। लिटमस सॉल्यूशन भी हो सकता है, लिटमस पेपर भी हो सकता है। याद रहेगी ये बात? चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़िए। टर्मरिक सॉल्यूशन क्या है ये? टर्मरिक सॉल्यूशन, टर्मरिक मतलब हल्दी, राइट। एक और इंडिकेटर देखिए, बहुत commonly used, beetroot juice. Beetroot का जूस भी हमें ये बता सकता है कि जो सब्सटेंस आपके सामने है वो acid है या base. सो अब तक हमने लिटमस की बात की, बीटरूट जूस की बात की, टर्मरिक की बात की और आगे बात करेंगे red cabbage solution. Red cabbage का जूस, ओके, रेड कैबेज का जूस मतलब लाल कलर की गोभी जो होती है, बंद गोभी, that is nothing but red cabbage. So red cabbage के जूस से भी ये एक नेचुरल पाई हुई चीज है, तो ये एक नेचुरल इंडिकेटर होगा और ये बता देगा हमें कि जो सब्सटेंस दिया है वो acid है या base. One more, China rose petals की सॉल्यूशन। चाइना रोज के पेटल्स के सॉल्यूशन अगर हम लेते हैं, उसका एक्सट्रैक्ट हम ले और चेक करें कोई भी सब्सटेंस को डालकर, हमें पता चल जाएगा कि वो acid है या base. खास बात है इन सभी indicators की जो आपको याद रखनी होगी, और वो खास बात ये है बच्चों that you also have to understand their colour change. आपको ये समझना होगा कि उनका कलर एक्चुअल में क्या है और वो जब चेंज हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, acid डालने पर क्या होगा और base डालने पर क्या होगा। ये टेबुलर फॉर्म में मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है। मैं चाहूँगी बच्चों आप इसकी फोटो भी क्लिक कर लीजिए, नोट भी कर लीजिए अपनी किताब में कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये सारे नेचुरल indicators कौन से कलर के होते हैं और acid में क्या कलर चेंज हो जाएगा और base में क्या कलर चेंज हो जाएगा। एक खास बात है बच्चों बेसिकली जो आपको याद रखनी है लिटमस के बारे में, board examination point of view में इसके ऊपर सवाल बहुत ज्यादा चांसेस है आने के। आपको ये पूछा जा सकता है लिटमस कहाँ से बनता है। लिटमस, लिटमस पेपर आप सभी ने अपने स्कूल्स में, लैबोरेटरीज में देखा होगा, दो कलर का होता है, ब्लू या फिर red. You should know from where this litmus is found. NCERT text book में आपको साफ-साफ ये बॉक्स अगर आपको याद हो तो आपको ये पढ़ना होगा, यहां पर मेंशन कर रखा है। बहुत कॉमनली यूज्ड क्वेश्चन है बच्चों ये, इसमें से सवाल पक्का आ सकता है, इसीलिए मैंने बकायदा अंडरलाइन करके चीजें आपको यहाँ पर मेंशन कर रखी है। चलिए इस पॉइंट को पढ़ते हैं एक बार। देखिए, litmus solution is a purple dye. कौन से कलर की डाई है ये? Purple dye, which is extracted from lichen. ये कहाँ से आया बच्चों? लिचन से आया है। लिचन एक प्लांट का नाम है। किसका नाम है? एक प्लांट का नाम है जहां से ये लिटमस बनता है। A plant belonging to the division of Thallophyta. थोड़ी सी बायोलॉजी भी इन्वॉल्व है, प्लांट्स के बारे में बात करेंगे तो मतलब कौन से टाइप, राइट? सो प्लांट का यहाँ पे it is a division of Thallophyta and is commonly used as an indicator. Litmus सबसे ज्यादा कॉमनली हम यूज करते हैं as an indicator. Clear students? Great. When the litmus solution is neither acidic nor basic, its color is purple. तो ये बात याद रखनी है कि लिटमस की जो कलर है पर्पल कलर की डाई होती है, पर्पल कलर।
इसमें ना acid डाल रखा ना base डाल रखा। जनरली अगर लिटमस को हम देखें तो पर्पल कलर की डाई, पर्पल कलर का सॉल्यूशन होगा। याद रहेगी ये बात? Is it clear students? Great. There are many other natural materials like red cabbage leaves, turmeric, colored petals of some flowers. कुछ याद आया? जो टेबल मैंने आपको बताया था उस टेबल के बारे में जिक्र हो रहा है यहाँ पर। देखिए, red cabbage leaves, turmeric, coloured petals of some flowers, मतलब चाइना रोज पेटल्स। याद रहेगी ये बात? सच एज, ये बेटा बायोलॉजी के वर्ड्स हैं जो आपको याद रखने होंगे, ओके, जिसमें साफ साफ ये नजर आ रहा है कि इनके कहाँ से मतलब ये पाए जाते हैं। Is it clear? जैसे कि hydrangea, petunia and geranium, which ये क्या करेंगे, they indicate the presence of acid और a base in a solution. These are called acid base indicators. जो इंडिकेट करेंगे कि सब्सटेंस acid है या base, उन्हें हम कहेंगे acid base indicators या फिर सिंपली इंडिकेटर भी कहा जाता है। तो क्या लिटमस के बारे में ये बात आप समझ गए हैं बच्चों? You have to understand. देखिए अब ये टेबल देखिए, आपको चीजें कितनी आसान लगेंगी। लिटमस सॉल्यूशन का कलर क्या बताया था? पर्पल। ये देखो नेचर है पर्पल कलर। अगर हम लिटमस सॉल्यूशन ओके में कोई सब्सटेंस डालें, अगर वो acid है तो उसका कलर बदल जाएगा red, and in base it turns into blue. Is it clear now? Will you remember this colours? Red litmus paper, blue litmus paper भी देखा होगा आपने। तो बताइए, ट्रू और फॉल्स में सवाल आता है, acid turns blue litmus paper red, is it true? Yes, absolutely true. क्योंकि हमने बोला है कि acid का कलर यहाँ पर रेड है। सॉल्यूशन की अगर हम बात करेंगे तो देखिए लिटमस सॉल्यूशन का कलर पर्पल है, और अगर हम पेपर यूज ना करना चाहें और सॉल्यूशन यूज करना चाहें तो वो पर्पल कलर acid में रेड कलर में बदल जाएगा और base में ब्लू कलर में। याद रखना बच्चों ये बात, you should know about red litmus. क्या कहा मैंने? Red litmus and blue litmus पता होना चाहिए बच्चों। रेड लिटमस, acid का कलर है रेड। अगर acid, ठीक है, एक acid में रेड लिटमस पेपर डाल दें तो क्या होगा, वो रेड ही रहेगा। क्लियर है ये बात? वेर एज अगर हम acid ब्लू लिटमस पेपर से चेक करना चाहें तो फिर वो हमें, हमारे लिए बन जाएगा, हाँ जी, वो कन्वर्ट हो जाएगा रेड कलर में। याद रहेगी ये बात? Acid red litmus red colour और ब्लू लिटमस में आपको पता होना चाहिए, ये कलर का खेल है बच्चों सारा, ठीक है। अगर सॉल्यूशन की बात करें तब भी acid का रेड base का ब्लू, और अगर पेपर की बात करें acid का रेड base का ब्लू, ये याद रखना है आपको। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। टर्मरिक सॉल्यूशन येलो कलर का होता है, हल्दी पीली कलर की होती है। सो अगर acid में डाला तो वो येलो ही रहेगा, पर अगर base मिला दिया उसमें तो डीप रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। किस में हो जाएगा बच्चों? डीप रेड कलर में। Is it clear? आगे बढ़िए टू बीटरूट जूस।
बीट रूट जूस भी काइंड ऑफ पर्पल कलर का ही होता है, हाँ जी। तो अगर acid डाला तो सेम पर्पल ही रह जाएगा, वेराज अगर base डाला तो येलो कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। कौन से कलर में बच्चों? येलो कलर में। ये कलर्स आपको याद रखने होंगे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। Is it clear? Whereas now red cabbage juice, it is purple in colour. अगर acid डाल दें तो पिंक या फिर रेड, और अगर base डाल दें ग्रीन या फिर येलो। ये कलर्स आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, बट फिर भी बच्चों आपको ये याद रखने होंगे ताकि ये टेबुलर फॉर्म में अगर एक बार रिवाइज किए जा सकते हैं exam से पहले। क्लियर है? इसीलिए टेबुलर फॉर्म में मैंने आपको दिया। आखिरी है चाइना रोज पेटल। रोज के पेटल्स है रेड कलर के होते हैं। कौन से कलर के होते हैं? रेड कलर के। अगर acid डाल दें तो मेजेंटा कलर में कन्वर्ट हो जाएंगे, और अगर base डालें उसमें तो ग्रीन कलर में। Is it clear students? I hope you have understood the nature of these each of the natural indicators. इनका कलर समझा हमने, इनके बारे में जाना, ये पता किया कि acid में क्या कलर हो जाएगा और base में क्या कलर हो जाएगा। लिटमस के बारे में ये आपको याद रखना होगा। कहाँ से बनता है ये? लिचन से। कहाँ से? लिचन एक प्लांट है जो थैलोफाइटा डिवीजन का है। Is it clear? Great. Then आगे बढ़ते हैं। नेचुरल indicators जाने हमने, राइट? रेड लिटमस और ब्लू लिटमस की बात कर रही हूं मैं। देखो अगर आप ध्यान से देखें, इस एक पिक्चर से आपको लिटमस पेपर की कहानी क्लियर हो जाएगी। ध्यान से देखिए, कलर देखा, red litmus paper, blue litmus paper कैसा होता है समझ चुके हो आप? ग्रेट। अगर समझ चुके हो तो सॉल्यूशन लीजिए। अगर एक रेड लिटमस पेपर कलर गौर से देखेगा, कैसे यहां पर कलर बदल रहा है, देखिए। So when a acidic solution, in an acidic solution red litmus paper is put, there will be no change. यही बात यहां लिख रखी है, there will be no change. Whereas in the basic solution it turns blue. Red litmus क्या हो जाएगा? ब्लू टर्न हो जाएगा, क्योंकि ये बेसिक सॉल्यूशन में है। याद रहेगी ये बात। अगर हम ब्लू लिटमस से चेक करें एसिडिक सॉल्यूशन को, तो वो ब्लू क्या हो जाएगा? रेड में चेंज हो जाएगा बच्चों। किस में चेंज हो जाएगा? रेड में। और ब्लू का ब्लू में ही अगर रहा, जैसे कि हम base को ब्लू लिटमस पेपर से चेक कर रहे हैं, तो वो कुछ भी नहीं बदलेगा, same no change blue colour ही रहेगा। ये बात, ये बॉक्स आप ड्रॉ कर लीजिएगा अपने नोट में और दिमाग में भी फीड कर लीजिएगा। And I know most of you might be knowing this already, right students? ये कलर का खेल याद रखिएगा, आप कंफ्यूज नहीं होना है। अब हम बात करेंगे सिंथेटिक indicators की। ये नेचुरली नहीं पाए जाते, इनको केमिकल लैबोरेटरीज में बनाया जाता है, इसीलिए हम इन्हें कहते हैं synthetic indicators. Is it clear students? तो जैसे कि मैंने आपको नाम बताए थे, फिनोल्फ्थलीन और मिथाइल ऑरेंज, फिनोफ्थलीन और मिथाइल ऑरेंज। पहले बात करते हैं फिनोफ्थलीन की। फिनोफ्थलीन एक कलरलेस सॉल्यूशन है। कैसा सॉल्यूशन है? कलरलेस सॉल्यूशन है। अगर इस कलरलेस सॉल्यूशन में acid डाल दें तो वो भी वैसा का वैसा ही रहेगा, कोई चेंज नहीं, कलरलेस ही रहेगा। बट अगर base डाल दें तो पिंक कलर, कौन सा कलर बच्चों? पिंक कलर आपको पता होना चाहिए, पिंक कलर में चेंज हो जाएगा। याद रहेगी?
फिनोफ्थलीन के बारे में, it is a colourless solution. When an acid is added in it, it will stay colourless, whereas when a base is added into it, it will change into pink colour. Clear students? Great then आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मिथाइल ऑरेंज की। मिथाइल ऑरेंज सुनते ही आपको पता चल ही गया होगा, नाम में ही ऑरेंज है तो कलर होगा ऑरेंज कलर। अगर एक मिथाइल ऑरेंज सॉल्यूशन में acid डाल देंगे हम तो उसका कलर बन जाएगा बच्चों रेड। कौन सा कलर बन गया? रेड। वेराज अगर उसमें base डाल के देखें तो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा येलोइश कलर में, वो कन्वर्ट हो जाएगा। सो, बच्चों हर एक नेचुरल इंडिकेटर में, सिंथेटिक इंडिकेटर में मैंने बॉक्सेस के थ्रू, टेबुलर फॉर्म के थ्रू आपको कलर चेंजेस डिनोट कर रखे हैं। So kindly I would tell you once again, notes में भी आपको ये मिल जाएंगे, यहाँ से भी आप डिटेल में चीजें नोट कर लीजिएगा। ओके, फिनोफ्थलीन की मैंने बात की और मैंने बताया कि फिनोफ्थलीन में कैसे कलर बदल रहा है। देखिए फिनोफ्थलीन एक न्यूट्रल कलरलेस सॉल्यूशन है, acid डालते ही वो कलरलेस ही रहेगा। देखिए acid डाला ये कलरलेस है, बट जैसे ही base डाला इसमें पिंक कलर नजर आ जाएगा। अब आपके लिए चीजें आसान होगी फिनोफ्थलीन के बारे में, क्योंकि हमने डिटेल में विथ कलर विथ एग्जाम्पल देख लिया है। Is it clear students? अगर हम फिनोफ्थलीन जो कि एक कलरलेस सॉल्यूशन है उसमें acid डालेंगे तो वो वैसे का वैसा ही रहेगा, पर जैसे ही base डाला पिंक कलर हो गया। ठीक है बच्चों, चलिए last we will discuss now again about methyl orange. Methyl orange जब न्यूट्रल सॉल्यूशन होगा तो उसका कलर होगा ऑरेंज। Acid डालते ही देखिएगा जरा क्या हो गया, सॉल्यूशन ए acid डाला तो रेड कलर में कन्वर्ट हो गया क्योंकि इसमें acid था। वेराज base डाला सेम इसी सॉल्यूशन में मिथाइल ऑरेंज में तो वो येलो कलर में कन्वर्ट हो गया है। तो students, is this colour change clear to all of you? Phenolphthalein और मिथाइल ऑरेंज में कलर में कंफ्यूज आपको नहीं होना है, राइट? मिथाइल ऑरेंज भी अब आपको याद रहेगा। ग्रेट then. सो बच्चों आखिरी और सबसे जरूरी ऑल फैक्टरी indicators की हम बात करेंगे अब। यहाँ पर ऑल फैक्टरी indicators का मतलब है एक ऐसी चीज जिसका स्मेल चेंज हो जाए। क्या चेंज होगा यहाँ पर? स्मेल, यानी कि ऑर्डर भी कहते हैं इसे। स्मेल चेंज हो जाए तब उस इंडिकेटर को कहेंगे ऑल फैक्टर इंडिकेटर। प्याज, ऑनियन इज एन एग्जाम्पल। अगर हम इस पे एक acid डालें तो जो उसकी स्मेल रहेगी वो वैसी की वैसी रहेगी, it retains its smell, whereas in the base it will lose its smell. ये बात याद रखनी है आपको। अगर प्याज में आप base डाल दोगे तो प्याज की स्मेल ही नहीं आएगी, याद रहेगी ये बात? क्लियर है? ऑनियन के बारे में acid और base में क्या चेंज होगा पता चल गया है। Acid में कोई चेंज नहीं है, कोई स्मेल नहीं आएगी, मतलब जैसा है जैसे जो स्मेल रहती है वही रहेगी, वेराज base में स्मेल आएगी ही नहीं प्याज की। आगे बढ़िए, वनीला एक्सट्रैक्ट, वनीला एक्सट्रैक्ट बच्चा वनीला एसेंस डलता है ना केक में, सो जो वनीला एक्सट्रैक्ट होता है उसमें अगर आप acid डालो तो उसकी स्मेल <coughs> एक्सक्यूज मी वैसे की वैसी रहेगी, वेराज base में it will lose its smell. These are some of the examples of olfactory indicators. So बच्चों आज की क्लास में हमने काफी कुछ सीखा। हमने base के बारे में जाना, उसके टेस्ट के बारे में, उसके कलर के बारे में, उसके क्लासिफिकेशन के बारे में, उसके अलग-अलग काइंड्स हमने जाने, सीखे, एग्जाम्पल्स देखे, right. So we have understood in detail about base, we discussed about the Arrhenius concept as well, और हमें ये पता चला कि यहाँ पर जो आयन रिलीज होता है वो है हाइड्रोक्साइड आयन, जो कि है O H minus ion, right. So जिस भी सब्सटेंस में हाइड्रोक्साइड आयन पाया जाए तो वो एक base हो सकता है, जैसे कि sodium hydroxide, beryllium hydroxide, aluminium hydroxide. So यहाँ पर अगर हम गौर से देखें तो जितने नंबर ऑफ हाइड्रोक्साइड आयन्स होंगे उतनी उसकी एसिडिटी होगी। सो OH एक है तो ये मोनो एसिडिक base बन गया। कौन सा बन गया? मोनो एसिडिक base. और यहाँ पर दो है तो डाई एसिडिक base बन गया ये, राइट। और यहाँ पर तीन है तो ये बन गया हमारा ट्राई एसिडिक base. हमने ये भी जाना कि एक base स्ट्रॉन्ग भी हो सकता है और वीक भी, right students? We have understood a base can be strong और वीक। हमने ये जाना कि स्ट्रॉन्ग base हो सकता है, वीक base भी हो सकता है। It depends on the complete ionization only. जब आयोनाइजेशन कंप्लीट हो जाए तो स्ट्रॉन्ग और पार्शियल हो तो वीक। समझ गए हैं ये बात आप? ग्रेट। हमने Bases के बारे में जाना, acids को फिर रिवाइज करते हुए हमने acids और Bases के डिफरेंसेस को भी डिटेल में समझा, और फिर हमने इंडिकेटर को जाना। हमने पता किया कि एक सब्सटेंस acid है या base है, ये हमें कैसे पता चलेगा, ये भी हमने जाना। सो बच्चों हमने indicators के बारे में जाना। एक indicator is a substance, a dye which will change its colour when an acid और a base is put into it. Clear है? वो कलर चेंज कर देगा और बता देगा कि वो सब्सटेंस acid है या base है। तो नेचुरल बहुत सारे हैं indicators जो नेचुरली पाए जाते हैं। टर्मरिक बहुत कॉमनली यूज्ड है, रेड कैबेज, और बताइए चाइना रोज। बिल्कुल चाइना रोज एक फूल है जिसके पेटल्स यूज किए जाते हैं। और सबसे जरूरी जिसके बारे में डिटेल में मैंने समझाया, NCERT में से कहाँ से सवाल आते हैं ये भी बताया, जो कि है हमारा लिटमस। क्या है बच्चों? Litmus. Is it clear? You will remember this, right? Litmus कहाँ से आता है? मैंने बताया है आपको, लिचन प्लांट से आता है, जो कि थैलोफाइटा डिवीजन का है। Is it clear? फिर हमने बात की सिंथेटिक indicators के बारे में। सिंथेटिक में हमने बात की फिनोफ्थलीन, कलर चेंज भी हमने डिस्कस किया इसका, acid में क्या होता है, base में क्या होता है, याद रहेगा ना बच्चों। फिर हमने बात की मिथाइल ऑरेंज की, जो ऑरेंज कलर का सॉल्यूशन है एक, राइट स्टूडेंट्स, ग्रेट। फिर हमने ऑल फैक्टरी indicators के बारे में बात की, जहां पर हमने ये डिस्कस किया कि स्मेल बदल जाती है acid या base डालने पर। एग्जाम्पल्स क्या थे? Yes, vanilla extract and onion, vanilla extract और अनियंस। डिटेल में चीज़ों को समझना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी, स्पेशली कलर्स के बारे में। और एक खास बात है बच्चों जो मैं आपको बताना चाहूंगी, and I hope there is no confusion in it, bases के बारे में, वो ये है कि जो ग्रुप्स पीरियोडिक टेबल में होते हैं, फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप की अगर हम बात करें, जैसे जैसे नीचे जाते रहेंगे हम ग्रुप में, आखिर के जो एलिमेंट्स होंगे वो बहुत स्ट्रॉन्ग Bases फॉर्म करेंगे। ये बात याद रखिएगा, कॉम्पिटिटिव exam में आपके बहुत काम आएगी। और बच्चों एक स्ट्रॉन्ग base को कैसे डिनोट करते हैं, एक स्ट्रॉन्ग acid को कैसे डिनोट करते हैं, थर्मल इक्विलिब्रियम के बारे में भी चीज़ें आप आगे आके सीखोगे। एक बात और बता दूं, Bases सुनते ही, bases are something which are used a lot in organic chemistry. Class 11th में ऑर्गेनिक Chemistry जब होगी तब Bases को बहुत यूज करेंगे, अमाइंस आएंगे वहाँ पे, बहुत सारे कंपाउंड्स आएंगे, right? Then you will understand in detail about bases more. So अब अगर नहीं समझ पाए तो वहां जाके बहुत दिक्कत होगी, तो मैं कहूंगी acids और Bases के बारे में एक एक बात डिटेल में समझें, याद रखें और उनको वक्त आने पर आप यूज भी कर पाए, यही मैं चाहूंगी। सो आज की क्लास में हमने काफ़ी कुछ सीखा है। इन टेबल्स को बढ़िया तरीके से नोट कर लीजिएगा बच्चों, क्योंकि रिविजन के वक्त ये बहुत सारे काम आने वाले हैं, ठीक है? ग्रेट then. सो आज की क्लास में नए साल का पहले दिन पढ़ाते हुए बहुत मजा आया। सो स्टूडेंट्स, आई होप आगे भी इस पूरी साल हम अच्छे से मेहनत करके आपका रिजल्ट बहुत बढ़िया लाने वाले हैं। So please take care, keep practicing, enjoy, but don't forget to study as well. So मिलते हैं हमारी अगली क्लास में, तब तक के लिए जो भी आज पढ़ाया गया है वो ज़रूर अच्छे से नोट कर लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा, and keep spreading love like this only. Take care, thank you so much.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.